I guess we are absolutely live. फटाफट से एक बार चेक करके बता दो कि हमारा audio video video audio audio video video audio सब कुछ एकदम बेहतरीन तरीके से प्रॉपर है या नहीं है। तब तक जल्दी से चैट बॉक्स पढ़ लेते हैं भाई साहब। ऑडियो वीडियो वीडियो ऑडियो बताओगे जल्दी जल्दी? Yes, and we are here to revise which IND AS sir? IND AS 36। नाम क्या है? नाम है इंपेयरमेंट ऑफ असेट्स, राइट। बेहतरीन तरीके से अपन करेंगे इसको रिवाइज, लेकिन एक बात बोल दूं फटाफट से, अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ऐसा वीडियो वगैरह देख रहे हो, पाप लग जाएगा भाई साहब, ठीक है। तन्मय ने बोला देखो काम 25 नहीं काम 36 है, काम 36 मतलब 36 IND AS वाला करेंगे भाई साहब, एकदम मीठा मीठा प्यारे प्यारे IND AS अपन कंप्लीट आज कर लेंगे, ठीक है। चलो, so without wasting time let's start with the revision. अच्छा, रिवीजन चालू करने के पहले बता दूं, मेरे जो प्रोडक्ट है that are available on BB Virtuals website, मतलब भंवर बोराना सर की जो वेबसाइट है bbvirtuals.com, उसके ऊपर अवेलेबल है। तो अगर आप वीडियो लेक्चर वाले सेक्शन में जाओगे, ठीक है, if you go under section of video lectures, यहाँ आपको दिखेगा एक फाइनेंशियल रिपोर्टिंग का टैब, उसमें जाओगे तो आपको मेरे दो बैच दिखेंगे, exam oriented is a regular kind of a batch, full course batch, और एक है फास्ट ट्रैक बैच। आपको जो भी सूट करता है आप वो ले सकते हो, ठीक है। अभी भी वो एकदम रिड्यूस प्राइस पे अवेलेबल है, इतने कम प्राइस पे अवेलेबल है, आप जाके फटाफट से ले सकते हो, आपको लेना है तो, ठीक है। और जो जिस किताब से मैं रिवाइज करा रहा हूँ वो किताब भी उसी वेबसाइट पे अवेलेबल है परचेज के लिए, तो आप वो बाय कर सकते हो। चलो ठीक है, तो अपन क्या करेंगे, अपन 36 का रिवीजन करने वाले हैं। अब रिवीजन का पैटर्न सुन लो, जैसा अपन हर इसमें करते हैं। सर हम सिर्फ कंसेप्ट नहीं, कंसेप्ट के साथ क्या करेंगे, मीठा मीठा कंसेप्ट के साथ क्वेश्चंस भी रिवाइज करेंगे, ठीक है। अरे यस और नो? यस, ठीक है। आ, तो कंसेप्ट के साथ अपन क्वेश्चंस रिवाइज करेंगे, ठीक है, डिटेल में रिवीजन करने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चंस की खास बात यह रहेगी, क्वेश्चंस के अंदर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की मार्किंग मिलेगी और साथ में उस क्वेश्चंस का अपन ओवरव्यू भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो, अभी आपको पता है अपन जब भी पढ़ते हैं तो मैं आपको चार्ट के थ्रू पढ़ाने की कोशिश करता हूं, तो अपन चार्ट के थ्रू स्टडी करने की कोशिश करेंगे। जैसे ही ये IND AS का रिवीजन खत्म होएगा, हम कुछ समय बाद एक और IND AS revise करेंगे जिसका लिंक आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। ओके, तो ये चार्ट है, ये चार्ट मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, टेलीग्राम का ग्रुप जो है वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, ठीक है। चार्ट आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लेकिन एक बात ध्यान रखना, मैंने काफी कुछ लिख रखा है इसके अंदर, तो ये लिखा हुआ नोट्स मैं आपको दे नहीं पाऊंगा, लेकिन चार्ट आपको मैं जरूर दे दूंगा। लिखा हुआ notes it is exclusively for our class वाले स्टूडेंट्स, है ना। चलो ठीक है, so let's start. Okay, so let's start with the revision of 36 in 3 2 1 and go. सबसे पहला नंबर 36, नाम क्या है? Impairment of assets. Impairment का मतलब क्या होता है सर? इंपेयरमेंट का मतलब होता है decline in the value of assets. Asset की वैल्यू में जब डिक्लाइन होता है तो उसको हम कहते हैं इंपेयरमेंट ऑफ असेट, ठीक है। अब ये असेट्स की बात कर रहे हैं तो कौन से असेट इसके स्कोप में कवर्ड है? 16 38 40 वाले असेट। 16 38 40 मतलब पीपीई, इंटेंजिबल, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, ये तीन एसेट इसके स्कोप में मेजरली आते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर चार्ट में देखेंगे अगला पॉइंट, Identifying an asset that may be impaired, हमको कैसे मालूम पड़ेगा कोई असेट इंपेयर्ड है या नहीं है? तो आपको दो अमाउंट कंपेयर करना होता है, एक होता है कैरिंग अमाउंट और एक होता है recoverable amount. Sir carrying amount कहां से मिलता है? जब आप बैलेंस शीट बनाते हो तो उन असेट के बैलेंस शीट का जो वैल्यू है उसको बोलते हैं carrying amount. What is the recoverable amount? आप जब असेट को यूज करोगे या असेट को बेचोगे, दोनों में से कुछ ना कुछ तो करोगे, उससे जो आपको मैक्सिमम वैल्यू रिकवर हो सकती है उसको बोलते हैं रिकवरेबल अमाउंट। जब आपका कैरिंग अमाउंट ज्यादा है लेकिन आप उतना रिकवर नहीं कर पाओगे, आप रिकवर कम करने वाले हो, तो उस केस में बोलता है इंपेयरमेंट लॉस हो गया। मतलब जितना आपके बुक्स में दिख रहा है उतना आप रिकवर भी नहीं कर पाओगे, तो इंपेयरमेंट लॉस ही होगा ना भाई साहब। इसलिए बोलते हैं whenever carrying amount exceeds recoverable amount there will be an impairment. ठीक है, अब कैरिंग अमाउंट तो हमको निकालना आता है, इसलिए तीसरा पॉइंट के अंदर डिस्कशन करते हैं रिकवरेबल अमाउंट का। ठीक है, अब रिकवरेबल अमाउंट क्या है? रिकवरेबल अमाउंट बेसिकली होता है आप असेट को रिकवर कैसे करोगे, या तो यूज करके या तो बेचकर। तो यूज करने वाली जो वैल्यू होती है उसको बोलते हैं वैल्यू इन यूज, और जो बेचकर पैसा मिलने वाली वैल्यू होती है उसको बोलते हैं fair value less cost to sell या कॉस्ट टू डिस्पोजल, है ना। तो अगर मैं बोलूं यूज करने पे मेरे को मिलेगा कितने का बेनिफिट, यूज करने पे मिलेगा मुझे 90,000 का बेनिफिट और बेचने पे मुझे मिलेगा 1 लाख का बेनिफिट। तो आप क्या करोगे? आप यूज करोगे, बेचोगे? सर हम तो बेच देंगे, बस मैं भी तो ये कह रहा हूं which ever is higher. दोनों में से आपको जिस पे ज्यादा वैल्यू रियलाइज होएगा आप क्या करोगे, आप वो करोगे, इसलिए हम बोलते हैं which ever is higher, बराबर। ठीक है, <coughs> अब एक एक करके बात करेंगे। Sir fair value less cost to disposal क्या होता है? असेट को बेच के और बेचने के लिए जो खर्चा करना पड़ेगा वो fair value less cost of disposal. आज ही असेट को बेचूंगा तो कितना पैसा मिलेगा, ठीक है, ये होता है F V L C, short form में बोले तो F V L C T S, fair value less cost to sell, बराबर। उसके बाद में आता है value in use. What is the meaning of value in use? Value in use का बेसिक मतलब होता है अगर आप असेट को यूज करोगे तो कुछ कैश फ्लोज जमा करोगे, उन सारे कैश फ्लोज का प्रेजेंट वैल्यू, जैसे आपको मैंने क्लास के अंदर सिखाया भी था वैल्यू इन यूज कैसे निकलता है। देखो जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास है ना एक मशीन है जो बिस्किट बनाती है, तो इस मशीन से मैं क्या करूंगा, बिस्किट बनाऊंगा और बिस्किट को बेचूंगा, बराबर। तो जब मैं बिस्किट बना के बिस्किट बेचूंगा तो ये बिस्किट से मुझे कितने कैश फ्लोज आएंगे, इसकी लाइफ 5 साल बाकी है, तो आने वाले फ्यूचर के 5 साल में how much value am I expecting from the sale of biscuits. Machine को बेचकर नहीं, मशीन से आने वाले आउटपुट को बेचकर कितना पैसा एस्टिमेट कर रहे हो, फ्यूचर कैश फ्लो जिसका प्रेजेंट वैल्यू, उसको बोलते हैं वैल्यू इन यूज, ध्यान रखना, ठीक है। बस तो F V L C T S या वैल्यू इन यूज, जिसको अपन शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे V I U, whichever is higher, बराबर। तो मेरे केस में value in use is higher, तो मैं वो ले लूंगा। वैल्यू इन यूज निकालते वक्त लास्ट के कैश फ्लो में बताया था मैंने आपको, स्क्रैप वैल्यू ऐड करना भूलना मत, बिकॉज आप अगर असेट को यूज भी करोगे तो लास्ट में जाके स्क्रैप तो करोगे ना असेट को, तो अगर कुछ स्क्रैप वैल्यू मिलती रहेगी तो वो लास्ट के कैश फ्लो में ऐड कर देना। ये आपका हो गया वैल्यू इन यूज। इसलिए वो क्या बोलता है, वैल्यू इन यूज निकालने के लिए हमको दो डिसीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला <coughs> आपके फ्यूचर कैश फ्लोज कितने, दूसरा डिस्काउंट रेट। तो पहले बात करते हैं फ्यूचर कैश फ्लोज के बारे में। अब ये फटाफट कंसेप्ट रिवाइज कर लेते हैं। कैश फ्लोज में क्या क्या इंक्लूड करेंगे? तो जब असेट को यूज करोगे, यूज करके बिस्किट मैन्युफैक्चर करोगे, उस बिस्किट से आने वाले कैश फ्लोज को बोलते हैं कैश इनफ्लोज, वो ऐड करेंगे। सेकंड, ये इनफ्लोज कमाने के लिए जो आउटफ्लो करोगे माइनस करने का। तीसरा, जो स्क्रैप वैल्यू है, पता है net cash flow from disposal scrap value, वो लास्ट के कैश फ्लो में ऐड कर देना। क्लियर? ठीक है। <coughs> उसके अलावा क्या इग्नोर करने का, ऐसे कोई प्लान जिसके लिए आप कमिटेड नहीं हो, उससे बढ़ने वाले कैश फ्लोज को इग्नोर करने का। जैसे फॉर एग्जांपल सपोज ये मेरे नॉर्मल कैश फ्लोज है एक्सपेक्टेड, मैं सोच रहा हूं अगर मैं बीबी सर से टैप करूंगा, अब वैसे तो हो चुका है बट ऐसे मैं सोच रहा हूं अगर मैं बीबी सर से टैप करूंगा तो मेरे कैश फ्लोज इतने इतने बढ़ जाएंगे, देखो कितने सारे दस गुना बढ़ जाएंगे। ये मैं सोच रहा हूं, किया नहीं है, वैसा तो कर लिया बट वैसे सोच लो किया नहीं होता, सिर्फ सोच रहा होता, तो ये वाले कैश फ्लोज को हम इग्नोर करेंगे, इसको कंसिडर करेंगे। तो ऐसे रिस्ट्रक्चरिंग जिसके लिए हम कमिटेड नहीं है उस, उस कैश फ्लोज को हम कंसिडर नहीं करेंगे। ठीक है, तो सपने देखने वाले कैश फ्लोज को इग्नोर कर देना। ठीक है, चलो सर देख, देख रहा है विनोद कैसा एग्जांपल ले रहा है ये आदमी। ठीक है, आगे डिस्काउंट रेट कौन सा लेंगे? प्री टैक्स डिस्काउंट रेट, मतलब बिफोर टैक्स डिस्काउंट रेट। क्यों? जो कैश फ्लोज है वो भी आपके प्री टैक्स है, इसलिए डिस्काउंटिंग रेट भी आप कैसा लोगे? प्री टैक्स लोगे। क्लियर है यहां तक? ठीक है। उसके बाद वैल्यू इन यूज के अंदर एक और चीज आता है, guidance on foreign currency cash flows. Suppose आपको कैश फ्लोज फॉरेन करेंसी में आ रहे, मशीन को यूज कर रहे हो और आउटपुट एक्सपोर्ट कर रहे हो, है ना, एक्सपोर्ट कर रहे हो, कभी फैला हुआ बिजनेस है, ठीक है, तो एक्सपोर्ट कर रहे हो आउटपुट, तो कैश फ्लोज आ रहे डॉलर्स के अंदर। तो जब वैल्यू, जब, जब कैश फ्लोज डॉलर्स में आ रहे या फॉरेन करेंसी में आ रहे, बट वैल्यू इन यूज तो रुपीज में चाहिए, तो फिर कैसे निकालेंगे उस केस में? तो दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला, डिस्काउंटिंग फैक्टर किसका लेंगे, इंडिया का लेंगे या फॉरेन करेंसी का लेंगे? तो सर डिस्काउंटिंग फैक्टर तो हम फॉरेन करेंसी का लेंगे, पहला चीज। सेकंड चीज, जब डॉलर से रुपीज में कन्वर्ट करोगे तो कौन से रेट पे कन्वर्ट करेंगे? स्पॉट रेट पे। जिस दिन कैलकुलेशन मार रहे हो उस दिन के रेट पे कन्वर्ट करने का है। ठीक है, ये वाला पार्ट परफेक्ट। ओके, आगे बढ़ते हैं। Circumstances in which both FVL, CTS and value in use, या तो कैलकुलेट करने का जरूरत नहीं है या दोनों अवेलेबल नहीं है, तो ऐसे केस में क्या करेंगे? अब नॉर्मली यहाँ तीन केसेस है, अब तीनों केस में डिस्कस करो क्योंकि कंफ्यूजन होता है इसके अंदर। तो क्या करो, जो काम का केस है वो डिस्कस करो, ठीक है। ये पहला और तीसरा केस काम का नहीं है इतना, तो उसको डिस्कस मत करो, कंफ्यूजन हो जाएगा आपको। यहां डिस्कस करो। अब देखो क्या बोलता है, जब आपके पास एफवीएल सीटीएस का एस्टिमेट नहीं है तो क्या करेंगे? देख लो इधर मैंने बोला हुआ है, जब आपके पास एफवीएल सीटीएस नहीं होता है, fair value less cost to sell होता है ना, कभी कभी एसेट का सेलिंग प्राइस नहीं पता, तो उस केस में जो वैल्यू इन यूज है उसी को आप रिकवरेबल अमाउंट मान लेना। जो आपकी, जो आपका वैल्यू इन यूज है उसी को रिकवरेबल मान लेना। लेकिन बाय चांस गॉड फॉरबिड आपके पास अगर वैल्यू इन यूज नहीं होगा, कल को आपके पास वैल्यू इन यूज नहीं है, फिर क्या करेंगे सर? उस केस में बेचने वाली प्राइस को आप रिकवरेबल नहीं मान सकते। सर ये भेदभाव क्यों? देखो असेट का नॉर्मली बेसिक नेचर यूज करना होता है, असेट का बेसिक नेचर यूज करना होता है, इसलिए हम क्या करते हैं, जो यूज करने वाली वैल्यू है उसको रिकवरेबल मान सकते हैं। लेकिन अगर यूज वाली वैल्यू आप नहीं कंप्यूट कर सकते तो उस केस में बेचने वाली वैल्यू को आप रिकवरेबल नहीं मान सकते। सर इसका एग्जांपल तो जैसे मेरे केस में ये माइक है, असेट तो है, बेचने का प्राइस पता है, लेकिन इसको यूज करके कितना कैश फ्लो जनरेट हुआ ये कैसे मालूम पड़ेगा? तो इस माइक का वैल्यू इन यूज नहीं होता है, तो इसका हम ऐसे केस में बोलेंगे इसका जो बेचने वाला प्राइस है उसको आप रिकवरेबल नहीं मान सकते। तो ऐसे केस में क्या करेंगे सर? ऐसे केस में हम बोलेंगे recoverable amount of asset can not be estimated reliably, है ना, और हम जाएँगे towards the concept of CGU. CGU मतलब कैश जनरेटिंग यूनिट। अब ये सीजीयू होता क्या है, जब कंसेप्ट डिस्कस करेंगे तो आ जाऊँगा उधर, ठीक है, ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ेंगे, ये हमारा तीसरा पॉइंट था, ठीक है। उसके बाद हम आ जाएँगे हमारे फोर्थ पॉइंट के ऊपर, that is recognition and measurement of impairment loss. जब भी इंपेयरमेंट लॉस आए तो वो कहाँ ट्रांसफर करना है, सिंपल है, देखना पड़ेगा असेट कौन से मॉडल पे है। अगर असेट कॉस्ट मॉडल पे है और इंपेयरमेंट लॉस आ गया तो ये इंपेयरमेंट लॉस जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, ठीक है। सर अगर असेट रीवैल मॉडल पे है, रीवैल मॉडल पे, तो उस केस में इंपेयरमेंट लॉस आ गया तो फिर कहाँ जाएगा? तो वो बोलता है अगर इंपेयरमेंट लॉस आया in case, in this case, तो treat the impairment loss like revaluation loss. Sir treatment same मतलब जब भी, भी रीवैल्यूएशन लॉस होता है, हमने 1638 के अंदर सीखा है कि ये लॉस कहाँ जाएगा, तो देखना पड़ेगा पहले क्या था। अगर आपके पास इस असेट के लिए पहले कोई गेन पड़ा है तो इस लॉस को पहले गेन से एडजस्ट करो, याद है, that means इस लॉस को पहले ओसीआई में ट्रांसफर करो, कुछ और लॉस बचता है तो प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा, ऐसा। तो अगर आपका असेट रीवैल मॉडल पे है तो treat the impairment loss like revaluation loss. अब खास बात यह है, मैंने बताया था क्लास के अंदर कि सिर्फ ट्रीटमेंट सेम है, रीवैल्यूएशन लॉस और इंपेयरमेंट लॉस का नेचर अलग होता है। सिर्फ ट्रीटमेंट सेम है, नेचर अलग है भाई साहब। संकेत ने बोल भी दिया चैट बॉक्स के अंदर, क्या बात है, बराबर क्या बताया था मैंने आपको। सर नेचर अलग क्यों होता है? क्योंकि रीवैल लॉस निकाल, री, सॉरी, रीवैल लॉस निकालने के लिए, रीवैल लॉस निकालने के लिए what do you compare? You compare carrying amount and fair value. और इंपेयरमेंट लॉस निकालने के लिए भी compare carrying amount and recoverable amount. तो दोनों का नेचर अलग है भाई साहब। इतना डिटेल में कोई कंसेप्ट टेस्ट करेगा नहीं तुम्हारा, बट आपने क्लास में इसको डिस्कस किया था। एनीवेज, उसके बाद अगला पॉइंट है frequency of impairment test. Impairment test जिंदगी में कितने बार कंडक्ट करेंगे? क्या प्यार की तरह रोज करेंगे क्या, कि प्यार रोज हो रहा है किसी से? बराबर नहीं, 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 नहीं सर, रोज इंपेयरमेंट टेस्ट करेंगे तो धंधा कब करेंगे? तो इसलिए वो बोलता है इंपेयरमेंट टेस्ट कब कंडक्ट करने का, ठीक है। तो बोलता है मैक्सिमम असेट के केस में जब भी इंडिकेशन आएगा तब इंपेयरमेंट टेस्ट करेंगे। Now indication can be of two types, external indicators, internal indicators. एक बार बस रीड कर लेना उसको, बराबर। इंडिकेशन आया तो इंपेयरमेंट हो गया ऐसा मत बोलना, इंडिकेशन आया तो क्या करने का, इंडिकेशन आया तो इंपेयरमेंट टेस्ट करने का। याद है इसको समझने के लिए आपने गर्लफ्रेंड वाला एग्जांपल भी लिया था, हाँ ठीक है। उसके अलावा तीन असेट के केस में, कितने? तीन असेट के केस में annual impairment test is compulsory. तीन असेट के केस में एनुअल इंपेयरमेंट टेस्ट करना पड़ेगा। वो कौन से असेट है? सबसे पहला है intangible with indefinite useful life, दूसरा है इंटेंजिबल अंडर डेवलपमेंट, और तीसरा है goodwill acquired in a business combination. इन तीन के केस में annual impairment test is compulsory. अच्छा, इसको याद कैसे रखेंगे तीनों को, ध्यान रखना ये तीनों के तीनों इंटेंजिबल है और तीनों के तीनों करंटली एमोटाइज नहीं हो रहे, क्योंकि देखो लाइफ इनफाइनाइट है तो एमोटाइज नहीं हो रहा है, अंडर डेवलपमेंट है मतलब अब तक रेडी नहीं हुआ है तो एमोटाइज नहीं हो रहा है, और गुडविल है तो एमोटाइज नहीं होता है। ठीक है, ध्यान रखना। ओके, ये था हमारा पांचवा point, that is frequency of impairment test. देखो चार्ट से अपने को मालूम पड़ता है चैप्टर में क्या क्या है। वापस बता दूं, ये चार्ट आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, ज्वाइन जरूर कर लेना भाई, सब मिलेगा आपको। ठीक है, उसके अलावा अगला पॉइंट क्या है? कैश जनरेटिंग यूनिट। याद है क्या, किसी सिंगल असेट का वैल्यू इन यूज नहीं मिल रहा था तो रिकवरेबल अमाउंट भी नहीं मिल रहा था, तो हम जाते towards the concept of CGU. Now what is the meaning of CGU? CGU का मतलब बहुत सिंपल है। सीजीयू का मतलब होता है एक ग्रुप ऑफ असेट्स। सीजीयू का मतलब होता है एक ग्रुप ऑफ असेट्स जो साथ में मिलकर कैश फ्लो जनरेट करते हैं। क्या होता है सर? एक ग्रुप ऑफ असेट्स जो साथ में मिलकर कैश फ्लो जनरेट करते हैं। Sir what is the meaning of this? Suppose for example मेरे केस में माइक अकेला कोई कैश फ्लो जनरेट नहीं कर रहा है, लेकिन माइक, आईपैड, लैपटॉप है ना, कैमरा, ये सब मिलकर मेरे लिए कैश फ्लो जनरेट कर रहे हैं ना, आपकी फीस, ये सब मिलकर मुझे आपको सर्विस प्रोवाइड करने में हेल्प कर रहे हैं, तो ये सब मिलकर मेरे लिए हो गया सीजीयू, कैश जनरेटिंग यूनिट, बराबर। तो ग्रुप ऑफ असेट्स जो अकेले में तो कोई कैश फ्लो नहीं दे रहे थे, लेकिन साथ में मिलकर कैश फ्लो दे रहे हैं ना, ये सीजीयू होता है। जैसे मैंने एग्जांपल भी दिया है, मेरा टीचिंग सेटअप साथ में मिलकर कैश फ्लो देता है, तो इसका हम सीजीयू में इंपेयरमेंट टेस्टिंग करेंगे। संकेत बोलते हैं पैसा ही पैसा होगा, आगे बढ़ते चलो। तो जैसे एग्जांपल लिया लैपटॉप, कैमरा, आईपैड, माइक, ठीक है, कैरिंग अमाउंट अपने पास होता है, रिकवरेबल इंडिविजुअली नहीं है लेकिन कंबाइन तो है ना, तो कैरिंग अमाउंट अब कितना है 650, रिकवरेबल कितना है 520। लॉस हो गया क्योंकि कैरिंग अमाउंट ज्यादा है लेकिन उतना रिकवरी नहीं कर पाओगे, लॉस हो गया। ये लॉस 130 का कहां जाएगा? बांट देना चारों असेट के अंदर in the ratio of carrying amount. जैसे आप लॉस बांटोगे कैरिंग अमाउंट के रेशियो में चारों के अंदर, तो आपको मिल जाएगा रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट।
क्लियर है क्या ये वाला पार्ट? अरे सबको समझता है क्या? यस और नो? यस सर, ठीक है। उसके अलावा जब अपन सीजीयू की बात करेंगे तो दो और केसेस से अपने को डील करना होता है। पहला goodwill in case of CGU, ठीक है। तो इसको भी नोटबुक में मैंने एग्जांपल के तो समझाया, फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं क्या बोलता है, ठीक है। <coughs> देख लो, गुडविल के केस में सबसे पहली बात, इंडिविजुअल इंपेयरमेंट टेस्ट पॉसिबल ही नहीं होता है। गुडविल वाले केस में इंडिविजुअल इंपेयरमेंट टेस्ट पॉसिबल नहीं होता है। तो क्या करने का, इसको सीजीयू में एलोकेट करने का, क्योंकि गुडविल का कोई भी इंडिविजुअल वो नहीं है ना वैल्यू। गुडविल तो आपको ज्यादा कैश फ्लो जनरेट करने में असिस्ट करता है पूरे बिजनेस में, उसके अकेले से कितना कैश फ्लो आया वो तो ना पता है, तो उसलिए भी हम इसका टेस्ट करेंगे सीजीयू के अंदर। अब इसमें मैंने पता है तीन तीन केसेस लिए थे क्लास के अंदर, याद है क्या? तो देखो फॉर एग्जाम्पल, याद है दो, दो सीजीयू है अपने, मेरा एक सीए बिजनेस का एक अलग सीजीयू, सीएफए बिजनेस का अलग सीजीयू, एक कंपनी में मल्टीपल सीजीयू पॉसिबल है। तो एक सीजीयू में अपने पास लैपटॉप, कैमरा, आईपैड है, दूसरे सीजीयू में अपने पास मैकबुक, माइक और प्रोजेक्टर है। ऐसा मैंने रैंडमली एग्जांपल लिया है। अब मान लेते हैं पूरे कंपनी में गुडविल है दो लाख रुपए का, ठीक है। अब मैंने तीन केस दिए थे आपको। सबसे पहला केस, गुडविल का बेनिफिट सिर्फ सीजीयू वन में मिल रहा है, ठीक है। तो जब गुडविल का बेनिफिट सीजीयू वन में मिल रहा है तो क्या करने का, सीजीयू वन में गुडविल एलोकेट करो और इंपेयरमेंट टेस्टिंग करो। मैंने क्या किया, मैंने सी लैपटॉप, कैमरा, आईपैड लिखा सीजीयू वन के एसेट्स, उसमें गुडविल का तड़का लगा दिया, टोटल मिल गया, रिकवरेबल दिया हुआ है सिक्सटीन, इंपेयरमेंट लॉस आया सिक्स लैक्स का। अब आता है कहानी में ट्विस्ट, ठीक है। वो क्या बोलता है, अगर इंपेयरमेंट लॉस आया और इस सीजीयू में आपके पास गुड्डू है तो पहले सारा लॉस गुड्डू में एलोकेट करने का। सर ऐसा क्यों? वो बोलता है अगर आपका सीजीयू इंपेयर हो रहा है इसका मतलब आपका मार्केट में गुडविल बचा ही नहीं है, क्योंकि गुडविल होता ना मार्केट में तो आप एबनॉर्मल प्रॉफिट कमाते हैं, ऐसा लॉस नहीं करते। तो लॉस हो रहा है मतलब गुडविल बचा ही नहीं है मार्केट में। देखो लॉजिक बता दिया आपको मैंने, अब याद रहेगा आपको। तो अगर इस सीजीयू में गुडविल है तो सबसे पहले सारा लॉस आप किसमें एलोकेट करो, गुडविल में एलोकेट कर दो। बैलेंस जो भी लॉस बचता है वो आप बाकी एसेट्स में एलोकेट कर देना in the ratio of carrying amount, बराबर। तो अपन ने क्या किया, छह में से दो लाख गुडविल में चला गया, remaining four lakhs you will allocate in the ratio of carrying amount, then you will get the revised carrying amount. Simple ये वाला पार्ट ठीक है। सीजीयू टू में तो कोई गुडविल था ही नहीं, क्योंकि गुडविल का बेनिफिट सिर्फ सीजीयू वन में मिल रहा है, तो मैंने सीजीयू टू में कुछ एलोकेट किया ही नहीं आगे, ठीक है। Do you remember this point के क्लास में अपन ने किया था ये वाला, ये आपको एग्जाम्पल भी लिखा हुआ है क्लास के अंदर, मैंने ध्यान रखना। ओके आगे बढ़ते हैं। केस टू, केस टू क्या था, goodwill benefits in both CGU one and two. Goodwill का बेनिफिट दोनों सीजीयू के अंदर मिल रहा है। अब कितना बेनिफिट मिल रहा है मालूम है, twenty five percent CGU one में मिल रहा है, seventy five percent CGU two में मिल रहा है। मतलब आपको एग्जैक्टली पता है कि कितना बेनिफिट कौन से सीजीयू के अंदर मिल रहा है, बराबर। तो कुछ नहीं, एलोकेट करो और इंपेयरमेंट टेस्टिंग करो। जैसे केस टू, अपने को पता है सीजीयू वन में ट्वेंटी फाइव परसेंट बेनिफिट मिल रहा है, तो twenty five percent goodwill CGU one में आ जाएगा। बस इंपेयरमेंट टेस्टिंग करो, लॉस आया टू लाख फिफ्टी का। अब इस सीजीयू में गुडविल सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड का है, तो फिफ्टी थाउजेंड जितना लॉस गुडविल में जाएगा, बाकी जो बचता है वो अदर असेट में चला जाएगा।
सेम विद सीजीयू टू, अपने को क्लियरली पता था कि सीजीयू टू में कितना बेनिफिट मिल रहा है, सीजीयू टू में आपको मिल रहा है सेवेंटी फाइव परसेंट जितना बेनिफिट। वेरी गुड आंसर रेणुका। तो सेवेंटी फाइव परसेंट के अंदर अपन क्या करेंगे, सेवेंटी फाइव परसेंट गुडविल एलोकेट करेंगे सीजीयू टू के अंदर, बराबर। बस इंपेयरमेंट टेस्टिंग किया। अब इसके इसमें लॉस आया नहीं सर, क्यों नहीं आया? अरे भाई कैरिंग कम है, रिकवरेबल ज्यादा है, जितना दिख रहा है उससे ज्यादा कमाने वाले, तो प्रॉब्लम थोड़ी ना है, अच्छी बात है। चलो ये अपना केस टू था, ठीक है, जहां गुडविल का बेनिफिट दोनों सीजीयू के अंदर मिल रहा है और आपको रेशियो पता है कितना मिल रहा है, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। <coughs> केस थ्री, गुडविल का बेनिफिट दोनों सीजीयू के अंदर मिल रहा है, benefits in both CGUs but can not be allocated. ये दोनों के अंदर बेनिफिट मिल रहा है, लेकिन कितना कितना बेनिफिट किसमें मिल रहा है ई नहीं पता हमको, तो का करबे? जब बेनिफिट मिल रहा है दोनों में लेकिन कितना किसमें मिल रहा है ये नहीं पता, तो क्या करेंगे सर? तो ऐसे केस में हमको इंपेयरमेंट टेस्टिंग दो स्टेज में करनी पड़ेगी, याद है दो स्टेज में। पहला स्टेज में इंपेयरमेंट टेस्टिंग करेंगे इंडिविजुअल सीजीयू का विदाउट गुडविल। पहले स्टेज में टेस्ट करो individual CGU without any goodwill, बराबर। तो क्या करेंगे उसके अंदर, सीजीयू वन का टेस्टिंग करो, गुडविल भूल जाओगे गुडविल है तो वन का टेस्टिंग करो, रिकवरेबल ढूंढा, लॉस आया। अब इसमें कोई गुडविल तो फिलहाल है नहीं, तो गुडविल में कुछ भी एलोकेट मत करना, जो भी है बाकी एसेट में एलोकेट कर देना, बराबर। सिमिलरली सीजीयू टू के साथ आप करोगे, टेस्ट करोगे विदाउट एनी गुडविल, क्योंकि पता ही नहीं ना कितना गुडविल किसके अंदर है। ये आपकी स्टेज वन की टेस्टिंग हो गई। स्टेज वन में आपने टेस्ट किया इंडिविजुअल सीजीयूज विदाउट गुडविल। अब आता है स्टेज टू। स्टेज टू में क्या करोगे, you will test the combined CGU. Combine करो सीजीयू को, उसमें गुडविल का तड़का लगा दो, CGU one plus CGU two plus goodwill. देखो गुडविल का इंडिविजुअल बेनिफिट नहीं पता, लेकिन दोनों सीजीयू में बेनिफिट मिलता है ये तो पता है ना। तो CGU one combine, CGU two combine, goodwill. तो सीजीयू वन का पूरा कैरिंग अमाउंट कंसिडर करो। अब सीजीयू, इंपॉर्टेंट बात ये है, सीजीयू वन का कौन सा कैरिंग अमाउंट लेंगे, दो कैरिंग अमाउंट है सीजीयू वन के, एक पुराना वाला और एक रिवाइज्ड वाला। तो आप लोगे रिवाइज्ड वाला, क्योंकि आप स्टेज टू में तो स्टेज वन के बाद में आ रहे हो ना, तो you will take revised carrying amount. CGU one में लिया आपने रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट, सीजीयू टू में आपने लिया रिवाइज कैरिंग अमाउंट और उसमें गुडविल लगा दो। तो CGU one plus CGU two plus goodwill total मिलेगा, टोटल ले लो और आपको रिकवरेबल आ जाएगा, बराबर। लॉस आएगा, अब ये सारा लॉस जाएगा गुडविल के अंदर। अब आप बोलोगे सर अगर लॉस आपका टू लाख से ज्यादा आता तो, if the loss would have exceeded then बाकी सब एलोकेट करेंगे ना बाकी सब में। The answer is no. मैं बताऊं, कंसेप्चुअली बताता हूं, जब आप दो स्टेज में इंपेयरमेंट टेस्टिंग करते हो और जब आप सेकंड स्टेज में आ रहे हो ना, तो ये लॉस टू लाख के ऊपर आ ही नहीं सकता। सर ऐसे कैसे बोल रहे हो आप? मैं बता रहा हूँ ना, टू लाख के ऊपर आ ही नहीं सकता। पता है क्यों? ये जो आप टेस्टिंग कर रहे हो ये सिर्फ गुडविल के लिए कर रहे हो आप।
इंडिविजुअल टेस्ट पॉसिबल नहीं है इसलिए कंबाइन करके कर रहे हैं, लेकिन कर सिर्फ गुडविल के लिए रहे। क्यों? अरे ये दो टेस्ट होके आ चुका ना, सीजीयू वन एंड सीजीयू टू, ये तो फेल होके आ चुके, टेस्ट होके आ चुके, इन पे थोड़ी ना वापस इंपेयरमेंट लॉस आएगा। समझ रहे हो क्या? हाँ, very good Khyati, very good Kritika, very good Sanket, correct. तो in stage two impairment loss cannot be more than 2 lakhs, as in stage 2 we came to test only goodwill, as CGU 1 and 2 are already tested for impairment in stage 1. Stage 1 में टेस्ट हो चुका उनका। अरे समझ में आया क्या? अरे मगज में आया क्या? मैं तेरे बाद में आया क्या? चिल्लाने से बनते गाने क्या? चिल्लाने से बनते शाने क्या? हाँ नहीं क्या आया? चलो ठीक है आया, आगे बढ़ते हैं। <coughs> तो सीजीयू में एक कंसेप्ट था गुडविल का, गुडविल का। सीजीयू में एक और कंसेप्ट है कॉर्पोरेट असेट का। सर इसमें बताओ अभी, तो इसको भी आपने क्या सीखा था एग्जाम्पल के थ्रू? सर बताओ एग्जाम्पल, आप एग्जाम्पल डिस्कस करते फटाक से। बोलता है कॉर्पोरेट असेट सबसे पहला, इसका भी, इसका मतलब क्या होता है? जैसे मेरा बिजनेस है टीचिंग का, लेकिन बच्चा एडमिशन किधर लेगा? मेरे ऑफिस में जाके, हेड ऑफिस में जाकर, कॉर्पोरेट ऑफिस में जाकर, एडमिशन ऑफिस। तो उस ऑफिस का अकेला कोई कैश फ्लो नहीं होता है, उसको भी क्या करना पड़ता है? सीजीयू में एलोकेट करना पड़ता है। तो इंडिविजुअल कैश फ्लो नहीं है तो सीजीयू में इंपेयरमेंट टेस्टिंग करेंगे, बराबर क्या। अब आगे सेम अजम्पशन ले लो, दो बिजनेस है, ठीक है, और 10 लाख का कॉर्पोरेट असेट है, तीन case again, case 1 benefit CGU 1 के अंदर ही है, तो एलोकेट करो सीजीयू 1 के अंदर। अब इसमें खास बात क्या है, ये कोई गुडविल नहीं है, तो अगर ऐसे केस में कोई लॉस आता है तो ये डे की तरह ये मत बोलना कि पहले सारा loss in corporate asset and then in remaining, अरे गुडविल थोड़ी ना ही है। तो जब कॉर्पोरेट असेट होगा सीजीयू के अंदर तो आप सारा लॉस एलोकेट करेंगे सारे असेट में in the ratio of carrying amount, बराबर क्या, ध्यान रखना। तो मैंने बोला भी है, या मिस्टेक क्या करोगे आप, आप पूरा लॉस कॉर्पोरेट असेट में एलोकेट कर दोगे, कर मत देना ये डे की तरह, सारा लॉस जाएगा सारे असेट के अंदर in the ratio of carrying amount. Stage 2 क्या था? स्टेज 2 अगेन वही, आप टेस्ट कर सकते हो सीजीयू 1 एंड 2 दोनों को, तो मतलब सॉरी दोनों में एलोकेबल है और आपको पता है कितना कितना एलोकेबल है, तो वही है, एलोकेट करो और इंपेयरमेंट टेस्टिंग करो, सेम चीज, ठीक है। मेन केस 3 है, दोनों में बेनिफिट मिल रहा है लेकिन एलोकेबल नहीं है, कॉर्पोरेट असेट का बेनिफिट मिल रहा है दोनों के अंदर लेकिन एलोकेबल नहीं है, तो क्या करेंगे उस केस में? इंपेयरमेंट टेस्टिंग करेंगे दो स्टेज में, दो स्टेज में इंपेयरमेंट टेस्टिंग करेंगे उस केस में। सबसे पहला stage number 1, test the CGUs without corporate asset. Sir ये तो गुडविल की तरह सेम लग रहा है, हाँ वैसा सेम ही है, देख लो। Test the CGUs without corporate asset, तो 1 को टेस्ट करो, 2 को टेस्ट करो। फिर स्टेज 2 में क्या करेंगे, सारा सीजीयू कंबाइन करो, कॉर्पोरेट असेट वाला तड़का लगाओ, मिलेगा कंबाइंड, ठीक है। तो CGU 1, CGU 2, corporate asset add कर दो, रिवाइज वैल्यू मिलेगा, टोटल आएगा, फिर रिकवरेबल अमाउंट मिलेगा। अब ये जो लॉस है, ये जो लॉस आया, वैसे तो हम क्या बोलते हैं, इस केस में सब में एलोकेट करना होता है बिकॉज गुडविल थोड़ी ना है। लेकिन जब आप स्टेज टू में आए हो, सीजीयू वन एंड टू को टेस्ट करके आए हो, तो अभी जब लॉस आएगा ना थ्री लाख रुपीस का, ये लॉस आप सब में मत एलोकेट कर देना। लॉजिकली सोचो ना, ये दो ऑलरेडी टेस्ट हो चुके हैं, तो ये जो लॉस आएगा वो सिर्फ किसमें एलोकेट करना है, कॉर्पोरेट असेट में। लिखाया भी है मैंने, इसमें कोई लॉस नहीं आ रहा है, already test done in stage one, बराबर क्या? तो जो भी लॉस आएगा वो सिर्फ और सिर्फ कॉर्पोरेट असेट के अंदर जाएगा, दैट्स इट। अरे समझ में आया क्या? आया ना सर, आया, ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। तो सेवन पॉइंट हमारा यही है कि हमारा इंपेयरमेंट लॉस सीजीयू में एलोकेट कैसे होगा। तो अगर गुडविल है तो सबसे पहले गुडविल में, और अगर गुडविल के बाद भी लॉस बचता है तो बाकी असेट में in the ratio of carrying amount. एक बात ध्यान रखना, अगर आपके सीजीयू में <coughs> अगर आपके सीजीयू में कोई ऐसे असेट भी है, ट्रेड रिसीवेबल, इन्वेस्टमेंट, इन्वेंट्री, जो थर्टी सिक्स के स्कोप में नहीं आते हैं, तो आप उसमें कोई भी लॉस एलोकेट नहीं करोगे, बराबर क्या? सीजीयू में पड़े रहने देना उसको, लेकिन लॉस एलोकेशन नहीं आएगा उसके ऊपर, not in scope of thirty six, ठीक है। आगे बाकी छोटे मोटे पॉइंट है, पढ़ना तो पढ़ लेना। फिर आएगा रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट। जैसे किसी भी एसेट का इंपेयरमेंट लॉस पॉसिबल है, वैसे उसी एसेट का रिवर्सल भी पॉसिबल होता है। जैसे इंपेयरमेंट होने के इंडिकेशन होते हैं, वैसे रिवर्सल होने के भी इंडिकेशन होते हैं। तो बोलता है रिवर्सल होगा हमको कैसे मालूम पड़ गया? तो बोला इंडिकेशन आएगा। इसमें भी दो टाइप के इंडिकेशन, एक्सटर्नल, इंटरनल। अब सर याद कैसे रखेंगे? जो इंपेयरमेंट होने के इंडिकेशन है ना, उसके एग्जैक्टली ऑपोजिट उसके रिवर्सल होने के इंडिकेशन है, तो वैसा समझ लेने का, ठीक है। चलो, तो रिवर्सल पॉसिबल है। अब इसमें एक खास बात ध्यान रखना, जब इंडिविजुअल एसेट में रिवर्सल होता है तो reversal is like a gain ना, रिवर्सल एक गेन की तरह हो गया। जैसे इंपेयरमेंट लॉस लॉस की तरह होता है, वैसे रिवर्सल एक गेन की तरह हुआ, बराबर। तो ये कहां ट्रांसफर करने का? तो अगर असेट कॉस्ट मॉडल पे है तो प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करने का इस रिवर्सल को, और अगर असेट रिवैल मॉडल पे है तो इस रिवर्सल को रिवैल्यूएशन गेन की तरह ट्रीट करने का। अगेन सिर्फ ट्रीटमेंट सेम है, नेचर दोनों का अलग होता है। रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट लॉस और रिवैल गेन दोनों का नेचर अलग है, बट ट्रीटमेंट सेम है in case of reval model, ठीक है। वो अपन क्वेश्चन में कर लेते हैं वैसे भी। खास बात आती है सीजीयू के रिवर्सल में। तो क्या सीजीयू के केस में भी रिवर्सल पॉसिबल है? Yes, reversal is possible. But एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पता है क्या है? सीजीयू के केस में ऐसे कसम खाओ दिल पे हाथ रख के, सब रिवर्सल पॉसिबल है except in case of goodwill. Goodwill पे रिवर्सल पॉसिबल नहीं है, बराबर क्या, ध्यान रखना। <coughs> तो आप करें कैसे? तो रिवर्सल वाले केसेस में अपने को निकालना पड़ता है मैक्सिमम रिवर्सल आप कितना कर सकते हो। देखो रिवर्सल किसका होता है, जो पहले लॉस बुक किया उत, उतना रिवर्सल पॉसिबल है ना, उसके ऊपर आप रिवर्स नहीं कर सकते। तो सपोज पहले मैंने लॉस बुक किया फोर्टी का, तो मैं रिवर्स कितना करूंगा आगे जाके, करना होगा तो भी फोर्टी करूंगा ना, उसके ऊपर तो नहीं कर सकता। पहले ये चीज समझ लो। सेकेंड चीज, एक राज के बाद बताऊं, अगर पहले फोर्टी का लॉस बुक किया था ना, तो फ्यूचर में अब फोर्टी नहीं, उससे थोड़ा कम ही रिवर्स करते हो। हैं सर ऐसा क्यों? आपको मैंने एग्जाम्पल करवाए थे, आज अपन क्लास में जो एग्जाम्पल के तो देखते हैं। इधर आओ, ध्यान दो, दिखा रहा हूँ आपको, रुको।
किधर गया, किधर गया, ये रहा, देखो सुन लो। रिवर्सल का एग्जाम्पल दो केस में, एक in case of individual asset, एक इन केस ऑफ सीजीयू। फटाफट से देख लो क्या बोलता है। देखो एग्जाम्पल से एकदम फटाक से रिकॉल होएगा तुमको, पढ़ा तो मेरे से ही तो मालूम पड़ेगा तुमको। अच्छा आपने किसी और से पढ़ा तो भी आपको समझ आएगा, चिंता मत करो, आ जाओ। अगर तभी अच्छे से पढ़ा रहेगा तो। सपोज असेट था 200 का, लाइफ 10 साल, फटाफट देखना। सपोज 2 साल यूज किया, डेप्रिशिएट किया, वैल्यू कितना बचा 160, ओके। रिकवरेबल दिया हुआ है 120, तो लॉस हो गया 40 का, लॉस बुक किया। रिवाइज कैरिंग अमाउंट कितना हो जाएगा, 160 पे 40 का लॉस बुक किया तो रिवाइज कैरिंग अमाउंट 120 हो गया, रिमेनिंग लाइफ 8 ईयर्स हो गया। अब आपका डेप्रिसिएशन कितना होएगा, 15-15 आएगा, 2 साल यूज किया, डेप्रिशिएट किया, तो कैरिंग अमाउंट कितनी बची 90। अब आया इंडिकेशन ऑफ रिवर्सल, तो वापस से ढूंढा रिकवरेबल अमाउंट 140। तो अगर आप ऐसा ध्यान से देखोगे तो आपको वैसे दिखेगा कि एक्चुअल रिवर्सल 50 का दिख रहा है, लेकिन आपको मेन ये देखना है कि क्या मैं रियलिटी में 50 का रिवर्सल कर सकता हूँ क्या। 50 कैसे आया सर? अरे ये दोनों का डिफरेंस, कैरिंग और रिकवरेबल का डिफरेंस। आपको दिख रहा है एक्चुअल रिवर्सल 50 का दिख रहा है, लेकिन क्या उतना मैं कर सकता हूँ? द आंसर इज नो। तो हम क्या निकालते हैं, मैक्सिमम रिवर्सल। कैसे निकालेंगे? इसमें दो अमाउंट चाहिए, दो अमाउंट चाहिए। सबसे पहला, अगर आपके जिंदगी में इंपेयरमेंट होता ही नहीं, अगर आपके जिंदगी में ब्रेकअप होता ही नहीं, तो कैरिंग अमाउंट क्या होता? तो आप कितने खुश होते हैं। <laughs> तो आपके जिंदगी में इंपेयरमेंट होता ही नहीं, तो क्या कैरिंग अमाउंट होता? तो इंपेयरमेंट नहीं होता तो 200 का वैल्यू था, 4 साल डेप्रिशिएट करता, वैल्यू मिलती 120 की। और आज कैरिंग अमाउंट क्या रियलिटी में आफ्टर इंपेयरमेंट, तो आज मैं बोलूंगा आज की कैरिंग अमाउंट 90 रुपीज है, तो 90 difference, this is the maximum reversal. अब देखो आपने रिवर्सल तो 40, आपने इंपेयरमेंट लॉस तो 40 का बुक किया था, लेकिन मैक्सिमम रिवर्सल 30 आ रहा है। सर ये भेदभाव क्यों? लॉजिक बताया था मैंने आपको। देखो जब आपने इंपेयरमेंट लॉस बुक किया 40 का, ये लॉस की वजह से आपने एक्सपेंस भी तो कम बुक किया ना डेप्रिसिएशन का। पहले यू आर डेप्रिशिएटिंग 20 से पर एनम, अब यू आर डेप्रिशिएटिंग 15 से पर एनम, तो लॉस करने से आपका कोई खर्चा भी तो सेव हुआ है 5-5 का 2 साल तक, तो इसलिए 30 कैसे आया? लॉजिक देखो, एग्जाम में मत करना, लॉजिक है तुम्हारे लिए। लॉजिक क्या है? लॉस बुक किया 40 का, बट 2 साल तक 5-5 रुपया सेव भी तो किया, तो नेट खर्चा कितना हुआ 30 रुपए का, तो उतना ही मैक्सिमम रिवर्सल आता है। एग्जाम में सब चेक मत करना है तुम्हारे रेफरेंस के लिए भाई साहब। चलो ये in case of individual asset reversal कैसे करोगे, तो अपन मैक्सिमम रिवर्सल 30 का कर पाएंगे, तो 30 का रिवर्सल कर देंगे, रिवाइज करेंगे वन नाइन्टी से हो जाएगी 120, सिंपल। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। फिर मैंने आपको एक और एग्जाम्पल करवाया था, सीजीयू वाले केस में मैक्सिमम रिवर्सल कितना कर सकते हो जहां गुडविल भी है। तो सपोज सीजीयू में आपके पास थे अदर असेट और गुडविल, दिया हुआ बाइफर्केशन, एक साल यूज किया अपन ने तो मिला कैरिंग अमाउंट और गुडविल, ठीक है, टोटल मिल गया 20 रुपीज का। ओके सर, आगे बढ़ते हैं। फिर आया रिकवरेबल अमाउंट, सपोज 15 का रिकवरेबल दिया हुआ है, इंपेयरमेंट लॉस कितने का आया 5, ऑफकोर्स पहले गुडविल में बेयर करेगा, फिर अदर असेट में, तो गुडविल में एलोकेट किया, बचा हुआ अदर असेट के अंदर। ओके, कैरिंग अमाउंट कितनी होगी अदर असेट की 15, लाइफ बचे 9 साल, गुड्डू बचा ही नहीं है, फिर एक साल डेप्रिशिएट किया 1.67, कैरिंग अमाउंट आ गया 13.33। अब आया इंडिकेशन ऑफ रिवर्सल, तो रिकवरेबल कितना दिया हुआ है 20, तो आप देखोगे एक्चुअल रिवर्सल कितना दिख रहा है 6.67, लेकिन द प्रॉब्लम इज हम मैक्सिमम कितना कर सकते हैं वो हमको देखना होता है। <coughs> तो मैक्सिमम रिवर्सल निकालने के लिए वापस दो अमाउंट, कैरिंग अमाउंट अगर आपका जिंदगी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो क्या होता? बट यहाँ एक बात ध्यान रखना, जब ये कैरिंग अमाउंट निकालोगे तो you will remove this excluding goodwill. Why? क्योंकि गुडविल पे कोई रिवर्सल करना ही नहीं है, तो गुडविल को अपनी जिंदगी से निकाल देना, ध्यान रखना। तो आप निकालोगे carrying amount if no impairment, अगर जिंदगी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो आज कैरिंग अमाउंट क्या होता सीजीयू का, बट गुडविल मत जोड़ना। इसका मतलब मेरा सीजीयू का वैल्यू था 20 विदाउट गुडविल, अगर इंपेयरमेंट नहीं होता तो एक साल और दो साल, दो साल डिप्रिशिएट करता। बस मैं भी यही कह रहा हूं, अगर इंपेयरमेंट नहीं होता तो आप दो साल डिप्रिशिएट करते, गुडविल भूल जाओ तो सोलह आता। और लेख देख लो आपका एक्चुअल कैरिंग अमाउंट कितना है, थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री, तो थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री लिख दूंगा मैं नीचे, थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री। क्या मिलेगा आपको? मैक्सिमम रिवर्सल। तो एक्चुअल दिख रहा है six point six seven, but maximum मैं टू पॉइंट सिक्स सेवन ही कर पाऊंगा, तो मैं इतना ही करूंगा ना रिवर्सल, बस इतना आप रिवर्सल करोगे and you will write down the revised carrying amount. Is this clear to everyone? Is this clear to everyone? फटाफट से बताओ यस और नो। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं। अब आपके यहां तक मैंने करवा दिया रिवर्सल। फिर एक पॉइंट है non controlling interest impact of goodwill impairment. अब ये पॉइंट मैं कॉमन पूल मार्क करता हूं। सर ऐसा क्यों? अब तक काफी बच्चों ने वो नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट कुछ लोगों ने पढ़ा है, कुछ लोगों ने नहीं पढ़ा है। तो ये अब तक मैं जैसे फास्ट में पढ़ा रहा हूँ, उस फास्ट में मैंने नहीं पढ़ा है what is non controlling interest, तो ये आपके लिए कॉमन पूल रहेगा। इस पॉइंट को मैं कॉमन पूल वाले जो सेशन है उसमें कंडक्ट कर लूंगा। और रिवीजन पर्पस के लिए मैं कॉमन पूल, मैंने बताया ना कॉमन पूल क्या होता है, एक ऐसा कंसेप्ट जिसमें फ्यूचर IND AS का ज्ञान चाहिए, तो अभी मैं इसको रिवाइज नहीं करवा पाऊंगा। तो ऐसे जो कंसेप्ट है उसको मैं कंसाइज करके एक ही जगह पे सब कवर कर लूंगा बाद में, ध्यान रखना। तो ये कंसेप्ट और इसके ऊपर थर्टी सिक्स में तीन चार क्वेश्चन है। वैसे ये कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है बराबर, लेकिन ये कंसेप्ट और इसके तीन चार क्वेश्चन हमने कॉमन पूल मार्क कर रखे ताकि हम उसको बाद में कवर करेंगे। तो रिवीजन पर्पस के लिए भी मैं इसकी क्लिप बना के डाल दूंगा बाद में थर्टी सिक्स का जो कॉमन पूल है करके, ठीक है। ऐसा सब इंडेक्स का मैं डाल दूंगा, चिंता मत करना। चलो ठीक है, तो ये पॉइंट छोड़ के हमने क्या कर लिया, थर्टी सिक्स पूरा रिवाइज कर लिया। अब एक मिनट का ब्रीदर लेते, फिर हम क्वेश्चंस में जंप मारेंगे। तब तक के लिए ध्यान रखना, लाइक नहीं किया लाइक करो, वीडियो पसंद आया ना तो अभी नहीं, जब सेशन खत्म हो जाएगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर डाल के जाना। ये जो चार्ट है, चार्ट ये आपको मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा, सिर्फ चार्ट मिलेगा, इसका जो एग्जाम्पल है वो नहीं डाल पाऊंगा टू बी ऑनेस्ट, ठीक है, एकदम दिल से बोल लो सीरियसली, ठीक है। तो चार्ट लेकिन डाल दूंगा, ओवरव्यू तो आए मालूम तो पड़े, बाकी जो क्लास वाले बच्चे उनके पास तो ऑलरेडी लिखा हुआ है सब कुछ, तो टेंशन की बात नहीं है आपको, ठीक है। चलो और बाकी ठीक है, बाकी तो आपको पता ही है। एक मिनट का अपन लेते हैं ब्रीदर। सर क्या पी रहे हो? अरे पानी है भाई, नारियल पानी, मलाई भी आ गई, मजा आ गया।
मजा आ गया एकदम ही। चलो आगे बढ़े क्या? अरे बढ़े क्या आगे? I like it. तुमने वो देखी है मूवी कभी खुशी कभी गम, उसमें वो करीना कपूर बोलती है ना हालेलुया, है ना, वो भी ऐसे बोलती है I like it. तो बढ़े क्या आगे? यस, है ना, मजा आ गया एकदम, फील आ गया भाई। चलो क्वेश्चंस करेंगे। अब क्वेश्चंस के अंदर खास बात क्या है, अपन करेंगे इसको रिवाइज। क्वेश्चन देखो मैं पूरा बैठ के सॉल्व नहीं कराऊँगा, लेकिन ये जो सोल्यूशन उसको रिफर जरूर कराऊँगा, की पॉइंट बताऊँगा क्वेश्चंस के, रिवीजन कराऊँगा क्वेश्चंस का, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको मिलेगा। सिर्फ ध्यान रखना कुछ ऐसे क्वेश्चंस है जो कॉमन पूल वाले होंगे तो वो मैं नहीं कराऊँगा, ठीक है, वो बाद में अलग से लेक्चर में करा दूँगा। Thank you for 63 F R sir, Aanchal कहती है। अरे Aanchal, I remember you, congratulation Aanchal. चलो आ, शुरू करते। तो जो काम के क्वेश्चन से बताऊँगा, एलडीआर वाले बताऊँगा, जो बेसिक बेसिक है वो तो आप कर लोगे यार, जो कंसेप्ट पढ़ा है ना उसके बेसिस पे बेसिक आप कर लोगे। क्लास में आपने काफी सारे किए, लेकिन अभी सिर्फ एलडीआर वाले डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला है इलस्ट्रेशन नंबर 10, अगर आपको दिखता है तो इस क्वेश्चन में क्या था, इस क्वेश्चन में अपने पास एक सीजीयू है जिसमें असेट का वैल्यू 320 है, गुडविल 80 है, तो सीजीयू हो गया, ठीक है। ये कब था अपने पास, फर्स्ट अप्रैल 11 को, 13 तक। अब वो बोलता है इंपेयरमेंट का इंडिकेशन आ गया, तो 13 पे दो अमाउंट निकालनी पड़ेगी, कैरिंग अमाउंट, रिकवरेबल अमाउंट, ठीक है। उसके बाद और इसकी टोटल लाइफ 20 इयर्स बोली है, ठीक है, ये सब हो गया, ये सीजीयू हो गया, तो सीजीयू में अपन ने इंपेयरमेंट लॉस वगैरह बुक किया। फिर और 2 साल के बाद 11 से गए 13 पे लॉस बुक किया, 13 से हो गए 15 पे, 15 पे बोलता है रिवर्सल का इंडिकेशन हो गया। अब रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट लॉस करना है, मतलब ये सीजीयू है, सीजीयू में रिवर्सल, जो अभी लेटेस्ट एग्जांपल डिस्कस किया वैसा ही है ये, बराबर। तो देख लो कैसे करेंगे, देख रहे हो मेहनत तुम्हारे भाई की, सब लिख के लाए इधर। तो अदर असेट हो गया, ठीक है, सब लिख लिया, गुडविल वगैरह आ गया, ओके, कैरिंग अमाउंट मिल गया, ओके, 2 साल के बाद कैरिंग अमाउंट मिला, फिर इसी दिन का रिकवरेबल अमाउंट, ठीक है, तो आपको आ जाएगा इंपेयरमेंट लॉस, आ गया आपको इंपेयरमेंट लॉस, ठीक है। अब इंपेयरमेंट लॉस सबसे पहले जाएगा गुडविल के अंदर, गुडविल 80 था, कर दिया, बाकी अदर असेट के अंदर, ओके सर। उसके बाद आप वापस 2 साल के बाद आओगे, आपको मिलेगा पहले रिवाइज कैरिंग अमाउंट, उसको आप 2 साल डिप्रिशिएट किया, आपको मिला कैरिंग अमाउंट 31 मार्च 15, ठीक है, ये कैरिंग अमाउंट हो गई। अब इस दिन का आपको रिकवरेबल दिया हुआ है थ्री लाख फोर, एक्चुअल रिवर्सल कितना दिख रहा है, eleven five, eleven triple five six, निकालोगे मैक्सिमम रिवर्सल। मैंने आपको निकालना सिखाया था कैसे निकालोगे, जिंदगी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो कैरिंग अमाउंट क्या होती, बट सीजीयू में गुडविल मत लेना, गुडविल पे रिवर्सल नहीं करना तो लेना मत उसको, ठीक है, तो वो लेंगे। और एक्चुअल कैरिंग अमाउंट आज क्या है वो बस वो कंपेयर करेगा, आपको मिलेगा मैक्सिमम रिवर्सल। तो वो बोलता है एक्चुअल इतना दिख रहा है लेकिन मैक्सिमम इतना ही कर पाओगे, तो मैक्सिमम उतना ही करेंगे ना, इतना रिवर्सल करेंगे। तो ये आपकी कैरिंग अमाउंट थी, इस पर इतना रिवर्सल हो जाएगा, you will get the revised carrying amount, that's it. Is this clear to everyone?
अरे यस और नो? यस, चलो बहुत ही बढ़िया। बढ़ सकते हैं क्या आगे हम लोग? बढ़ सकते हैं ना सर, काहे नहीं बढ़ेंगे, बढ़ो आगे बढ़ो सर, ठीक है। उसके बाद इलस्ट्रेशन नंबर 11, ये कॉमन पूल है, कॉमन पूल वाले अपन अलग से कवर करेंगे, जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, ठीक है, ध्यान रखना, आपको पता होना चाहिए, ओके। <coughs> उसके बाद, उसके बाद लेट मी सी, हाँ उसके बाद था अपना ये इलस्ट्रेशन 21। अब 21 भी वैसे कॉमन पूल है, लेकिन ये क्वेश्चन आपने क्लास में किया था, कैसे? इसमें भी दो एस्पेक्ट है, एक 36 भी कवर्ड है, 103 भी कवर्ड है। सबसे पहले ये क्वेश्चन सीजीयू वाला ही है, फर्क इतना यहाँ गुडविल दिया हुआ नहीं है, गुडविल ढूंढना है। तो हम 103 का जो स्टेप 6 होता है ना, पीसी निकालने वाला मेथड, जिसको आता है उनको पता है, जिसको नहीं आता छोड़ दो, आपने ऐसे लिख के रखा था इसको, बराबर। तो 103 के मेथड से गुडविल कंप्यूट करेंगे, याद है स्टेप 6 गुडविल प्लस एनसीआई माइनस आईएनए, तो गुडविल मिलेगा वो, बराबर। तो गुडविल ढूंढेंगे। फिर बोलता है कि गुडविल को तीनों में एलोकेट करना है एबीसी में in the ratio of two is to two is to one. Allocable है गुडविल, तो बस एलोकेट करो और एक ही बार इंपेयरमेंट टेस्टिंग करना है, इतना ही किया था अपन ने। गुडविल ढूंढा, तीनों में एलोकेट किया two is to two is to one के रेशियो में, और हर एक सीजीयू का अपन ने इंपेयरमेंट टेस्टिंग किया। बस इतने तरीके से आपको करना था और कुछ नहीं करना है। वो लास्ट में ये भी पूछता है कि एनसीआई को कितना लॉस जाएगा। अब वो मैंने बोला था 103 में पता है, बट जिसने 103 कर रखा है, जितना स्टेक है एनसीआई का उतना लॉस एनसीआई में चला जाएगा। सिंपल, क्लियर है क्या वाला पार्ट? यस, ध्यान रखना। चलो ये था आपका इलस्ट्रेशन नंबर 20, 20, 21, एलडीआर था ये क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद इलस्ट्रेशन नंबर 23 है आपके लिए, ठीक है, ये भी एलडीआर है। क्या बोलता है ये क्वेश्चन? बोलता है तीन सीजीयू है ए बी सी, है ना। अब उसमें कैरिंग अमाउंट दिया हुआ है, लाइफ दिया हुआ है। फिर आगे क्या बोलता है, दो कॉर्पोरेट असेट है एक्स और वाई। <coughs> अब खास बात याद थी इस क्वेश्चन में, याद है आपको एक्स एलोकेबल था, X is allocable in all the three. तो एलोकेट कैसे करेंगे? नॉर्मली हम करते हैं कैरिंग अमाउंट के रेशियो में, लेकिन आपको याद रहेगा तो इस केस में कैरिंग अमाउंट के रेशियो में नहीं, carrying amount into useful life के रेशियो में एलोकेट किया हुआ है, बराबर। सेकंड वाई बोलता है वाई एलोकेबल ही नहीं है, तो जब कोई कॉर्पोरेट असेट एलोकेबल नहीं है इंडिविजुअली, तो उसके लिए अपने को दो स्टेज में इंपेयरमेंट टेस्टिंग करनी पड़ेगी। पहला स्टेज रहेगा विदाउट कॉर्पोरेट असेट वाई, और सेकंड स्टेज रहेगा A plus B plus C और उसमें वाई का तड़का लगा देंगे, ऐसा, बराबर। ये दिया हुआ है, सीजीयू का रिकवरेबल वैल्यू दिया हुआ है, इंपेयरमेंट लॉस निकालो। अब देखो इसमें कैसे करेंगे, मैंने आपको ओफो के लिए बताया भी था। एक्स तो एलोकेबल है यूजफुल लाइफ और कैरिंग अमाउंट के रेशियो में, तो कर दिया एलोकेट। उसके बाद वाई, वाई वाले केस में वो बोलता है एलोकेबल नहीं है, तो दो स्टेज में इंपेयरमेंट टेस्टिंग करेंगे। अब कैसे करेंगे देख लो। जब स्टेज वन में टेस्टिंग करोगे तो आप एक्स को तो इंक्लूड कर सकते हो ना, तो एक्स वी विल इंक्लूड, लेकिन वाई इंक्लूड नहीं करेंगे, तो जो भी इंपेयरमेंट लॉस आया वो निकाल लेंगे। उसके बाद हम करेंगे combined impairment test, A plus B plus C. अब ये तीनों में एक्स तो ऑलरेडी आ गया, बस वाई ऐड कर देंगे, तो ए बी सी और वाई। अब देखा यहाँ तो कोई लॉस आया नहीं स्टेज टू में, लेकिन अगर आता भी, सुन लो, अगर यहाँ लॉस आता भी तो भी पता है किसमें से वाई में एलोकेट करते हैं, क्यों? अरे ए बी सी तो ऊपर टेस्ट होके आया ना, क्लियर है क्या वाला पार्ट? अरे यस और नो? यस, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जो भी twenty three, twenty four is again common pool. फिर आएगा आपका ट्वेंटी, ट्वेंटी, ट्वेंटी नहीं, फिर आएगा आपका थर्टी टू। भाई साहब ये क्वेश्चन आपके नवंबर ट्वेंटी टू में आया था, आपको पता रहेगा तो, ठीक है। अब ये क्वेश्चन आठ मार्क का आया था, इतना लेंदी क्वेश्चन है, आठ मार्क के लिए पूछा था इन्होंने। तो जब ऐसा क्वेश्चन आएगा तो एग्जाम में लास्ट में करने का, मैंने लिखा भी एग्जाम में लास्ट में अटेंड करने का, क्योंकि करने जाओगे तो टाइम बहुत चले जाएगा। बट ये करते हैं अपन। इसमें क्या था बता दो आपको, मैं याद दिलाता हूँ इस क्वेश्चन के अंदर क्या था। मैंने एक ओफू बनाया था इसके लिए, ठीक है, मैं आपको वो ओफू याद दिलाता हूँ, देखो कैसा था। बोलते हैं एक मशीन था, मशीन ए, ठीक है, we had a machine A जिसका इंडिविजुअल इंपेयरमेंट टेस्ट पॉसिबल है, ठीक है, लेकिन जो बी है, बी उसका इंडिविजुअल टेस्ट पॉसिबल ही नहीं है। वो बोलता है उसको सीजीयू में डालना पड़ेगा। अब सीजीयू में कौन कौन है? बोलता है सीजीयू में ए भी है, बी भी है, इन्वेंट्री है, गुडविल है, सब है। तो ये जो ए है, ए, इसका टेस्ट इंडिविजुअल भी होएगा और बी के लिए, बी के खातिर उसको सीजीयू के अंदर भी आना पड़ेगा। तो सीजीयू में ए वापस आएगा, बी भी है, इन्वेंट्री भी है और गुडविल भी है, ऐसा है। याद है ऐसा कुछ था? अब इस क्वेश्चन में क्या क्या था अपने पास? पहले अपने को पहले ए का इंपेयरमेंट टेस्ट करने का, फिर एक साल का उसका रिवर्सल भी होता है, फिर ये सीजीयू का इंपेयरमेंट टेस्टिंग करने का, फिर एक साल का उसका रिवर्सल भी होता है। तो जो जो किया था एक बार आपको रिकॉल करता था आपने कैसे किया था, देख लो। सबसे पहले ए का इंपेयरमेंट टेस्ट किया, बराबर। अब यहाँ ध्यान रखना, इस क्वेश्चन में रेसिडुअल वैल्यू दिया हुआ है, तो डेप्रीसिएशन आप गलती क्या करोगे, आप करोगे ten lakh divide by ten years, directly ऐसा करोगे नहीं, माइनस स्क्रैप वैल्यू करना भूलना मत एस एल एम मेथड में, ध्यान रखना। तो you will get carrying amount, recoverable amount मिलेगा आपको, इंपेयरमेंट लॉस निकाल लेना। ये मशीन ए का आपने टेस्टिंग किया। फिर आप क्या करोगे, सीजू का इंपेयरमेंट टेस्टिंग करोगे, उसमें ए बी इन्वेंट्री गुडविल सब आएगा। ए का वैल्यू आपको ऊपर से मिलेगा, रिवाइज कैरिंग अमाउंट लिखने का, बी का ढूंढना पड़ेगा आपको, वैल्यू बी ढूंढ लोगे, क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन है, इन्वेंट्री गुडविल भी दिया हुआ है। खास बात यह है, जब इसका टेस्ट किया और जब इसमें लॉस आया तो ये लॉस कौन बेयर करेगा? सबसे पहले तो goodwill, first goodwill will bear, second inventory bear करेगा नहीं, आउट ऑफ स्कोप है। मशीन ए बेयर करेगा क्या? नहीं, मशीन ए का टेस्ट ऑलरेडी हो चुका है, machine A has already been tested above, तो उसमें वापस कोई लॉस एलोकेट मत करना, तो उस केस में गुडविल और सिर्फ बी में एलोकेट होएगा, ध्यान रखना। फिर बोलता है बी पार्ट में पूछा था, अब आपको मिली रिवाइज कैरिंग अमाउंट सबकी, तो आपको निकालना पड़ेगा एक साल का डेप्रीसिएशन प्रोस्पेक्टिव, तो मैंने निकाल के दिया था उनको प्रोस्पेक्टिव डेप्रीसिएशन। तो थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन की आपको रिवाइज कैरिंग अमाउंट मिल गई। फिर आपको इस केस में करना था अगले साल रिवर्सल, नाइनटीन पे वापस रिवर्सल करना है आपको, तो रिवर्सल दो केस में करेंगे। सबसे पहले मशीन ए का रिवर्सल चेक करेंगे, कैसे आ रहा है, नॉर्मली कैरिंग अमाउंट है, रिकवरेबल अमाउंट है, एक्चुअल देखेंगे और मैक्सिमम निकालेंगे। मैक्सिमम कैसे निकालेंगे, जिंदगी में ए में अगर इंपेयरमेंट लॉस होता ही नहीं तो कैरिंग अमाउंट क्या होती, वो निकल के इतनी आती है। फिर हम देखेंगे आज की कैरिंग अमाउंट कितनी है, इतनी, तो ये मैक्सिमम रिवर्सल, इतना आप रिवर्स कर दोगे, ए का रिवर्सल हो गया। अब आता है सीजू का रिवर्सल। सीजू में चार चीजें, A B inventory goodwill. A का कैरिंग अमाउंट क्या लिखेंगे, जो आफ्टर रिवर्सल वैल्यू आया वो।
बी का तो आपको यहाँ से मिलेगा, बी वाले पार्ट से, बराबर। उसके बाद क्या क्या आपके पास, इन्वेंट्री उतने को उतने पे ही है, गुडविल तो बचा ही नहीं है, रिकवरेबल दिया हुआ है। अब रिकवरेबल में प्रॉब्लम पता है क्या है, आप जब क्वेश्चन पढ़ोगे, क्वेश्चन में 11 लैक्स दिया हुआ है, लेकिन क्वेश्चन में एक और वैल्यू दिया हुआ है ए एंड बी कंबाइंड। तो आईसीएआई ने क्या किया, आईसीएआई ने 11 लैक्स नहीं लिया हुआ है रिकवरेबल, उन्होंने क्या लिया हुआ है, जो ए और बी कंबाइंड वैल्यू है 760, वो प्लस इन्वेंट्री का 2 लाख, दैट इज 960 लिया हुआ है। अब क्यों क्या कैसे उसमें मैं जा नहीं रहा हूं, बट ध्यान रखना ये वाला पार्ट, ठीक है। एक्चुअल रिवर्सल इतना दिख रहा है, निकालना पड़ेगा मैक्सिमम रिवर्सल। पूरे क्वेश्चन में सिर्फ यही पार्ट सबसे इंपॉर्टेंट है। सीजीयू का मैक्सिमम रिवर्सल कैसे निकालेंगे, सीजीयू में चार चीजें, ए बी इन्वेंट्री गुडविल, बराबर। तो अपने को निकालना है सीजीयू का carrying amount if no impairment. तो ए का वैल्यू तो अपन ने ऊपर ऑलरेडी निकाला था, बी का निकालना पड़ेगा। अगर बी में इंपेयरमेंट नहीं होता तो 5 लाख को 4 साल से डिप्रिशिएट करते। इन्वेंट्री उतने के उतने पे लेना, गुडविल लेना ही मत, गुडविल पे रिवर्सल करना है तो लेना मत उसको। वैल्यू मिलेगा आपको कैरिंग अमाउंट, और एक्चुअल में कैरिंग अमाउंट क्या है वो लो, मिलेगा मैक्सिमम रिवर्सल। अब जो मैक्सिमम रिवर्सल आया वो किसमें एलोकेट करेंगे, ए का ऑलरेडी हो चुका, ए में कर नहीं सकते, इन्वेंट्री आउट ऑफ स्कोप है, गुडविल में परमिटेड नहीं है, तो ये मैक्सिमम रिवर्सल सिर्फ और सिर्फ एक्चुअली बी का आया है, किसी का नहीं। तो बस ये बात ध्यान रखना। ये सब आपने क्लास में अच्छी तरीके से सॉल्व किया हुआ है, इसलिए अपने को मजा आता है पढ़ने में, ध्यान रखना। Is this absolutely clear to everyone? Yes sir, perfect, मजा आ गया। Sir I am just here to say thank you for revision videos, help a lot clear my group 1 and your revision videos help a lot for effort. Thank you so much Alisha, thank you so much. चलो आगे बढ़े क्या, ये बहुत जबरदस्त क्वेश्चन था अपना, कौन सा क्वेश्चन था ये, this was question number 32, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, फिर आएगा क्वेश्चन नंबर 33। ये क्वेश्चन में क्या था, अगर आपको याद रहेगा, ये क्वेश्चन अपने को वैल्यू इन यूज निकालने का था और अपने को सारी इंफॉर्मेशन दी हुई है कैश फ्लोज को लेकर, ठीक है। तो मैं फटाफट से आपको एक बार गो थ्रू करवा देता हूँ क्या क्या बोला हुआ है, ठीक है। सबसे पहला वो बोलता है हमने असेट परचेज किया था, लोन पे लिया, हमको क्या फर्क पड़ता है, कुछ काम करनी है वैल्यू इन यूज में वो। फिर बोलता है हम नॉर्मली 10,000 व्हील्स बेचते हैं 190 में, पहले कितने बेचते उससे फर्क नहीं पड़ता है, हम लोग को चाहिए फ्यूचर कैश फ्लोज। तो फ्यूचर का इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है कि हमारी सेलिंग प्राइस कितनी है, 200 है <coughs> और हर साल 3% से बढ़ेगी। सेल कितना है 10,000 और वो बढ़ेगा 5% से, बराबर। तो आपको याद है तो आपने किस तरीके से किया था बताता हूं मैं आपको, इधर नीचे सोल्यूशन है इसका, देख लो। सबसे पहले हमने सेलिंग प्राइस ली थी हर साल की, 5 साल का डेटा था। फिर नंबर ऑफ यूनिट्स हर साल 5% से बढ़ रहे तो बढ़ाया उसको, आपको इससे मिलेगा टोटल इनफ्लोज मिलेगा, इससे total inflows, selling price into unit sold मिलेगा इनफ्लोज। अगले, अगले पार्ट में आपको क्वेश्चन के, एक सेकंड, हाँ किधर गया वो क्वेश्चन, कहाँ गया भाई, ऊपर है सॉरी, हाँ क्वेश्चन के अगले पार्ट में आपको कॉस्ट का इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, कॉस्ट कितनी है कितने से बढ़ेगी। तो बस मैंने क्या किया, मैंने फिर कॉस्ट पर यूनिट निकाला, number of units into cost मिलेगा आपको total outflows, inflows minus outflows करना आपको और कुछ नहीं करना है, ठीक है। उसके अलावा इधर और भी कुछ है, इधर और क्या है, कुछ ऐसा डेटा है जो बोलता है कि टेक्नोलॉजी आएगी तो मेरे कैश फ्लो कम होंगे, मेरे को क्या फर्क पड़ता है, आई का अब तक नहीं तो इग्नोर करने का। उसके बाद बोलता है आपको बीच में मेंटेनेंस करना पड़ेगा एक बार, कब मेंटेनेंस करना पड़ेगा आपको एक बार, इधर फिफ्टीन सिक्सटीन में, तो एक बार मेंटेनेंस का खर्चा भी लेना पड़ेगा। तो फिफ्टीन सिक्सटीन के कैश फ्लो में आप मेंटेनेंस कंसिडर करोगे, फिफ्टीन सिक्सटीन के कैश फ्लो में क्या कंसिडर करोगे, मेंटेनेंस का आउटफ्लो, और फिर स्क्रैप वैल्यू भी था तो वो कंसिडर किया, तो आपको मिलेगा net cash flows, inflows minus outflows, net cash flows मिलेगा सारे साल का। डिस्काउंट फैक्टर लोगे तो मिलेगा प्रेजेंट वैल्यू। ये क्वेश्चन इसका कॉस्टिंग का ज़्यादा लगता है compare to F R, but जो भी है आपको यही करना है, सिंपल है, ठीक है। चलो अनिल पूछता है sir can I shift from GD to live. Anil इसके लिए आप bbvirtuals के टेक्निकल सपोर्ट में कांटेक्ट कर लो, वो आपको हेल्प कर लेंगे उसके अंदर, ठीक है, चिंता मत करो। चलो is this clear to everyone? ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, थर्टी थ्री था सॉरी। फिर आएगा थर्टी फोर, थर्टी फोर भी सिंपल था, क्या बोलता है <coughs> इसके अंदर अपने पास है एक असेट, चार साल तक यूज करेंगे, चार साल तक यूज करेंगे तो उसे कैश फ्लोज दिया हुआ है, ये काम आएँगे आपको वैल्यू इन यूज निकालने के लिए, ठीक है। फिर आपको क्या दिया हुआ है, फिर आपको दिया हुआ है सेलिंग के खर्चे, तो उससे आपको मिलेगा F E L C T S, ठीक है। अब इसमें खास बात यह है, बोलता है हमारे पास इसी असेट के लिए पहले थर्टी सिक्स थाउजेंड में सरप्लस पड़ा है। सर ये इंफॉर्मेशन क्यों दिया? इसलिए दिया ताकि बता रहा है ये असेट रीवैल मॉडल वाला असेट है, तो जितना भी लॉस आएगा थर्टी सिक्स थाउजेंड जितना लॉस ओसीआई में जाएगा, balance loss profit and loss में जाएगा, ऐसा। तो पूछा क्या क्या है, इंपेयरमेंट लॉस निकालो, रिवाइज डेप्ट दो, इंपेयरमेंट लॉस का ट्रीटमेंट बताओ, और ये बोलता है इसमें ये भी है कि गवर्नमेंट तुमको लॉस के लिए शायद कंपेंसेट कर सकता है, government may compensate, government may compensate, may, तो उस गवर्नमेंट लॉस का ट्रीटमेंट भी माँगता है। तो कैसे करना था देख लो, सबसे पहले लॉस निकाला, ठीक है, लॉस के लिए कैरिंग अमाउंट रिकवरेबल अमाउंट चाहिए, निकाल ली जो इन्फॉर्मेशन थी उससे, लॉस मिला। अब लॉस जो आया, क्योंकि पहले का गेन पड़ा है तो जितना गेन था पहले उतना लॉस ओसीआई से जाएगा, balance loss profit and loss से जाएगा, बराबर। उसके बाद आप निकालोगे revise depreciation based on revise carrying amount. फिर कंपेंसेशन का क्या करें, गवर्नमेंट ने अब तक सिर्फ इंडिकेट किया है, आपको कोई भी ऐसा प्रॉमिस करके कोई ऐसा आपको लिखित में विखित में दिया नहीं है, it has not become receivable, it is only it may, it may compensate, बराबर क्या। तो पोटेंशियल ग्रांट है ये, अब तक पक्का नहीं है, तो पोटेंशियल है तो आप उसको कंसिडर करते ही नहीं, कुछ नहीं करना है उसका, इग्नोर, क्लियर। अच्छा अच्छा एक और चीज, एक चीज बताना भूल गया, एक क्वेश्चन था थर्टी टू, पता आपने डिस्कस किया अभी मशीन ए मशीन बी वाला, थर्टी टू के अंदर एक और चीज है, एक वैल्यूएशन फीस है एक लाख रुपए की। ये सबसे पहला बड़ा क्वेश्चन है, जब अपन निकालते हैं ना fair value less cost to sale, तो कॉस्ट टू सेल में इसको कंसिडर करे क्या? नहीं, वैल्यूएशन फीस एक कॉस्ट ऑफ सेलिंग नहीं है तो कंसिडर नहीं करते, ध्यान रखना, बस इतना याद रख लेना ये वाला पार्ट, ठीक है। थर्टी फोर अपना हो गया बराबर, थर्टी फोर भी रिवाइज कर लिया। उसके बाद एमटीपी आरटीपी के दोनों जो क्वेश्चन है वो आपके लिए वो है, आ, उसको क्या बोलते हैं, कॉमन पूल, कॉमन पूल है। तो इतने ही क्वेश्चन एलडीआर है इसके अंदर, ध्यान रखना। कॉमन पूल वाला जो एक कंसेप्ट है वो तो इंपॉर्टेंट है, उसके क्वेश्चंस अपन एक सेपरेट वीडियो में कर लेंगे। बाकी वो छोड़ के अगर मैं वैसे देखूँ तो हमारा क्या खत्म हो जाता है, हमारा थर्टी सिक्स, उसको ऐसा बोलने का, तुमने भागम भाग मूवी देखा? भागम भाग, उसमें गोविंदा कैसे करता है? उसमें गोविंदा पता है ऐसा करता है ना, ए हे रहा नहीं जाता, खत्म। तो खत्म होने पे क्या करते हैं सर? खत्म होने पे क्या करते हैं? चुनरी को सरकाते हैं ना, तो सरका देना। सरकाने के पहले सुनो, चैनल सब्सक्राइब। देखो अभी अगले रिवीजन वीडियो तब आएँगे जब अपने चैनल पे ट्वेंटी थाउजेंड सब्सक्राइबर हो जाएँगे भाई, अब नहीं आएँगे, ठीक है। वैसे <laughs> दस मिनट बाद ही एक वीडियो है रिवीजन वाला, लेकिन सब्सक्राइब करवाओ लोगों को, सब्सक्राइबर बढ़ाओ, हाँ ठीक है, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, तो सब्सक्राइबर बढ़ाओ, रिवीजन लाओ, ऐसा अपने को लाना पड़ेगा कुछ, ठीक है। <laughs> एनीवेज मजाक कर रहा हूँ, बट सब्सक्राइब कर लेना, <laughs> लाइक कर देना। ये, ये मैं पूरा सोल्यूशन डाल नहीं पाऊँगा, लेकिन चार्ट जो है वो टेलीग्राम पे आ जाएगा, उसके लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और बाकी मैं क्या कर रहा था, सुनो तो सही, सर से सर से सर से मुरी चुनरी जाए जाए जाए, सर से मुरी चुनरी जाए, सरक सरक सरक। तो थर्टी सिक्स को अपन ने क्या कर दिया है, सरका दिया है, ठीक है। तो अपन अच्छा अभी कुछ सेकंड के, कुछ मिनट के अंदर, एक सेवन मिनट्स के अंदर मिलते हैं, आफ्टर सेवन मिनट्स एग्जैक्टली बारह बजे वन जीरो फाइव का रिवीजन भी करते हैं, ठीक है। वन जीरो फाइव का रिवीजन उसको भी सरका देते हैं फटाफट से। तो फटाफट से वन जीरो फाइव के लिए इसी चैनल पे आ जाना, ठीक है। तो फील आ गया भाई साहब, मजा आ गया, चलो ठीक है। तो thank you so much everyone for this revision session. Bye bye everyone, take care, see you all, bye bye. मिलते हैं एग्जैक्टली बारह बजे, ठीक है। और हाँ मेरे बता दूं मैं, bbvirtuals पे अपने लेक्चर्स है, जाके ले सकते हो, है ना। bbvirtual मतलब cabhanwarborana सर की वेबसाइट है, वहाँ अवेलेबल है। Exam oriented is like a full course, F R ये लाइक अ फास्ट ट्रैक, अभी भी ले सकते हो, मौका है, छोड़ो मत। बुलाओ क्या शेरा को, बुलाओ क्या, बुलाओ क्या, कितने प्रतिशत है। चलो bye bye, take care, <laughs> bye bye.